नमस्कार भाइयों, मैं अभी engineer Ali Mirza की video देख रहा था और क्या वो खबीस आदमी है, उसको कुछ पता नहीं और अपने मुंह से बोलता है कि मैं इंजीनियरिंग की है, मैंने ये पढ़ाई की है, मैंने वो पढ़ाई की। इंजीनियरिंग तो हमने भी की है भाई, मोटी मोटी किताबें हमने पढ़ी हैं, मैकेनिकल इंजीनियरिंग हमने पढ़ी है, हमने भी तमाम राउल्स लॉ पढ़े हैं, तमाम काइनेटिक एनर्जी पढ़ी है, तमाम चीज़ें पढ़ी हैं हमने भी। लेकिन ये अच्छा पहले वालों से ज़्यादा हमारे अंदर बुद्धि है, क्या फालतू की बात करता है ये, इसको ये समझ नहीं। पहले तो इसने ये कहा जिस बात का कोई मतलब नहीं होता कि भाई पाबंदियाँ कोई मतलब पाबंदियाँ लगाई हुई हैं, पाबंदियाँ उन्हें खुद हटानी पड़ेगी। मतलब हमें वो उसका कहना ये है कि जो जर्मनी ने, जो स्पेन ने, जो फ्रांस ने, जो अमेरिका ने जो रशिया के ऊपर पाबंदियाँ लगाई हुई हैं, वो इसलिए लगाई हुई हैं कि ukraine जो देश है उसके ऊपर से हमला किया हुआ है और वो उसको बर्बाद करने पर तुला हुआ है। और ukraine जो अपना हक मांग रहा था कि नाटो में मेंबरशिप मांग रहा था, उसके लिए वो खड़ा था। तो पहले तो इस engineer Ali Mirza को, खबीस को, जिसके अंदर दिमाग नहीं, उसको ये समझना चाहिए पहले कि पाबंदियों से भाई बहुत काम होते हैं। अब ये बोलते हैं पाबंदियों से क्या होता है, पाबंदियाँ तो उन्हें खुद हटानी पड़ेंगी। किस हटानी पड़ेंगी भाई पाबंदियाँ? पाबंदियों से पता है russia की जो चालीस परसेंट तो उसका वो शेयर बाजार गिर गया है, आर्थिक रूप से टूट जाएगा। ये खबर आई है, ये ये खबरें वो russia वो तो बड़ा आनंद देते हैं न्यूज़ में, पर मैं बताऊं russia में पब्लिक खुद उसको अपोज कर रही है पुतिन का कि भाई तूने इकोनॉमी तोड़ दी हमारी, तूने हमारी इकोनॉमी तोड़ दी, चालीस परसेंट शेयर बाजार टूट गया, वो पल्ले की रहना सोचो उन्होंने, जिसके चालीस परसेंट सौ रुपये में चालीस उड़ गए, साठ रुपये बचे, उसके पल्ले क्या रहना है, वो क्या उनकी आर्थिक इकोनॉमी है। और बाकी जो जिसने जितने भी एफ आई आई आते हैं वो सारे गायब हो जाएंगे वहाँ से। तो सोचो अब ये वो वहाँ भाई तेरे को अंदर दिमाग नहीं तो समझ बात को। पहले तो वहाँ की जनता अपोज कर रही है उसका कि भाई तू ये युद्ध बंद कर, यह इकोनॉमी हमारी ख़राब हो रही है। और दूसरी बात, कोई भी देश हो, russia हो चाहे कोई भी देश हो, उसके अब मान ले अभी बंदरगाहों पे उसका अपोज कर दिया और बैन कर दिया, कोई भी उसकी शिप नहीं आएगी, russia का कोई सामान लेके कोई शिप किसी भी बंदरगाह पर नहीं आएगी। russia का तो आ, निर्यात ही निर्यात निर्यात है ही कितना, आयात है ज़्यादातर। तो जब वो कोई शिप जाएगी नहीं, कोई स्पेशल शिप तो बहुत कम चलती हैं जो जो russia के लिए जा रही है, ऐसे वो शिपें ऐसे चलती हैं, इसको पता नहीं है ना, इसको तो बहरी जहाज़ों का कहानी पता नहीं, किससे पता नहीं, इसको काम बिजनेस पता नहीं, ये खबीस आदमी। वो बहरी जहाज़ों में होता क्या है कि कई कई देशों का सामान लेके एक बहरी जहाज़ जाता है, वो ब्रिटेन का भी जाएगा, वो फ्रांस का भी जाएगा, वो रसिया का भी जाएगा। और रसिया वाले जहाज़ हैं तो आने नहीं देना, उसका उनका इतना खर्चा होता है कि कई कई वो कंबाइन करके सामान चलते हैं। अब इसके पास रसिया का कोई सामान तो लोड नहीं करेंगे, स्पेशल जहाज़ चलेगा, महंगा ही महंगा पड़ेगा वो जहाज़, तो महंगा पड़ेगा जब अकेला एक जहाज़ चल रहा है और उतना सामान वो वेट करते हैं, पर इतना सामान होना चाहिए फिर चलेगा वो। तो भाई इस तू अपने आप को इंजीनियर कहता है, तो इंजीनियर का तेरे अंदर तो ई भी नहीं है तू तो यार खबीस सब गधा आदमी है तू। क्या मैं तो मैं तेरी वीडियो सुन रहा था तो कई बातें सही बोलता है, लेकिन एक बात बता, तुझे ये नहीं पता कि अगर इकोनॉमी पाबंदियां लग जाएं किसी देश पे, उस देश की तो कमर टूट जानी है। वो और रसिया की पब्लिक अपोज कर रही है भाई, तेरे अंदर दिमाग नहीं, तू सोचता नहीं किसी बात को। रसिया की पब्लिक अपोज कर रही है कि भाई ये तू कहाँ फंसा दिया तूने, तो ये वार में कहाँ फंसा दिया हमको, ये वार बंद कर। तो इस बात को समझो, रसिया की पब्लिक अपोज कर रही है, इंजीनियर तेरे अंदर दिमाग नहीं तो समझ। अच्छा फिर दूसरी बात ये क्या कहता है, चलो इस बात हो गई, इसको पता नहीं, पाबंदियों का पता नहीं। दूसरी बात ये कहता है कि भाई सारे यूरोप बड़ा अच्छा है, वो यूरोप को तुझे स्ट्रक्चर पता नहीं है, तुझे वहाँ का फैमिली सिस्टम पता नहीं है, और तू उसको अच्छा बताता, तुझे तू यूरोप में रहा नहीं है अभी, यूरोप में मैं रहा हूँ, मुझे पता है यूरोप का क्या है सिस्टम। उनका तो सिस्टम बर्बाद हो गया, वो तो परेशान, खुद परेशान है भाई। ये इस पर मैं कोई डिटेल वीडियो बनाऊंगा, अगर आप कमेंट करेंगे यूरोप की मैं डिटेल वीडियो। इसको कुछ नहीं पता, ये बेवकूफ़ आदमी है, मैं समझता हूँ बिल्कुल गधा आदमी, इसको समझ नहीं किसी चीज़ की। मैं यूरोप पे सिस्टम बना के बताऊंगा कि यूरोप आ, पैसों के मामले में भले ही आगे है, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया, श्रीलंका इस हिस्से से यूरोप किन चीज़ों में बहुत पीछे है अभी। वो तो वो तो हमारी नकल करना चाहता है यार कई चीज़ों में हमको अब, लेकिन वो बोलते नहीं उनको। मैं पता, मैं इस पर वीडियो बनाऊंगा, डिटेल वीडियो बनाऊंगा, ये बहुत बड़ी बात है, अगर आप कमेंट करेंगे मैं बताऊंगा इसको क्या है। अच्छा तीसरा एक ये करामात में वो कहता है कि उसमें कि जो कोई करामात नहीं कर सकते। भाई हमारे रामायण में रथ आया था भगवान राम के लिए, तो ये जो है ना मदद की बहुत इंपॉर्टेंट होती है, करामात की बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अब वो अमेरिका तो आ, सामान उसको दे रहा है लड़ने के लिए, सेना नहीं, अरे यार लड़ना तो खुद पड़ता है भाई, उसकी मदद कर दी। और रथ दे, रथ जो है हमारे हिंदू शास्त्रों में आता है, रामायण में आता है कि जब राम और रावण का युद्ध हुआ, रावण बड़ा शक्तिशाली था, राम तो पैदल थे, उनके पास कोई लड़ने के लिए हथियार नहीं, हथियार तो थे बट उनके पास कोई वो रथ नहीं था, कोई वो नहीं था। तो इंद्र ने उनको अपना रथ भेजा कि आप इस पे लड़िए, ये लीजिए, इस पे आप चढ़िए, इस पर इसका हमला कीजिए। उन्होंने कहा मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, मैं खुद लड़ लूँगा इससे, ये मैं पैदल ही सही लड़ लूँगा इससे। उन्होंने कहा नहीं भाई कोई नहीं, खैर तो आप इसे लड़िए क्योंकि ये रथ पे है, आप नीचे हो, समझिए टक्कर बराबरी का होना चाहिए। ये तो तेज़ी से घूमता फिरेगा इधर उधर, रथ पे चढ़ के आप पैदल कहाँ कहाँ दौड़ोगे, थक लोगे इतना तो लड़ोगे क्या। खैर हुई, मदद ली उन्होंने और फिर लड़ाई की, समझो इस बात को। तो ये जो कह रहा है कि अमेरिका को केवल हथियार भेज रहा है, उसको कोई मदद नहीं, मदद भेज रहा है और सैन्य सैन्य सेना नहीं भेज रहा। अरे भाई, सेना तो खुद ढाई करोड़ है यूक्रेनी, और यूक्रेनी एक जंगजू कौम है। इसको इसको इतिहास का पता नहीं, धर्मशास्त्र का पता नहीं, और ये अब समझता अपने आप को सबसे बड़ा वो बेवकूफ़ समझता, समझदार है ये बेवकूफ़। भाई ये चीज़ें जब होती हैं, इनका अपना इम्पोर्टेंस होता है, समझो। बहुत बड़े बड़े करामात हुए हैं और करामात होते हैं, और करामात जो है हमारे हिंदू शास्त्र शास्त्रों में कई संतों के बड़े बड़े करामात हैं और शास्त्र में होते हैं, कर, ये करते हैं। तो इसको, इसमें मैं कभी आप कहेंगे मैं एक डिटेल video बना दूंगा, समझिए। लेकिन इस engineer Ali Mirza को, गधे को ये पता नहीं है कि भाई पाबंद तीनों बातों में ध्यान अपने अपने करेक्ट कर, पाबंदियों से भी काम होता है और करामात भी होते हैं। और दूसरी बात कि यूरोप कोई बहुत आगे देश नहीं है, पाकिस्तान, इंडिया, श्रीलंका और बांग्लादेश से पीछे है वो कई मामलों में। हाँ, इकोनॉमी के मामले में ज़रूर आगे, ये तेरी बात सही है।